जे भीम, जे भारत, जे सबीधां ना, CA, NRC, NPR काया है, ना कि देशा पी लोकान नागरी कत्वा काया है, और तैचा वरती या वेवस्ते नी कशा पद्दती ने घाला घातले ला है, हे सग्ड़ चक्र जवर पास 4-5 महीने चाल ला ने तैचा नंतर मग लौकडाउन सुरुजा ला, लोगडोन शुरुज हरान अंतरा ता पास ते सहा मैनाचा काई जाला है जे कही संकट या भारत देशा वरती आलेला है देशा चा लोगतंत्र वरती आलेला है CA, NRC, NPR चा माध्य मातून त्या संदर बाद आपन सर्व जानकर आहताच परंतु हा मुद्दा कुटलाही परिस्तिती मदे दबूनें कि वा अंदोलन कुटलाही पद्धती नी शान्त होने करंजर अंदोलन शान्त जलतर लोगतंत्र दोक्या मदे ये अपले सर्वांचा नागरी कत्व दोक्या मदे ये तेचा मोले भार्ती यानना अपल लोगतंत्र वाचवीनया साथी बत्तिक नागरीकाचा नागरीकत्वाचवीनया साथी जो मुद्दा है जे जे सब्वेधानिक रित्या लड़तात, लोगतंत्र वाचाविने साथी लड़तात, तैंचा वर्ती जे अंदोरनकारी असतात, तैंचा आवास दाबना साथी एथील व्यवस्ता नहीमिच प्रहतनारत असते आनि मोट मोडे शडेंत्र दिखिल तैंचा माध्य मातून और अविरत पने राभोविनेत येत असतात, नागरी कत्व संपोनेत तुम्हाला माई तैंचा लोगडोन उठला नंतर, जे काही से एनार्सी चा माध्य मातून, हीजी सिस्टी माहें याना जी भूमी का गयाईचो दी तैंचा गेनार तदवत अपन यहां संदर वाद आपली क जमा मानी तर आंदोलना नाही करू शकत, पर एकत्रित न येता देखिल अपला आपला आंदोलना चा दिशा कशा अपला बदलवाई चा है, यहां संदर वाद देखिल आज आपला कड़े समता सहीन एक दला चा माध्य मातून, एडवोकेट फिर्दोस मिर्जास हैं आपला इक्सपर्ट मानों ते प्रसिद्दा है, आणि अर्था तस जेवा जेवा असवव्य धानी कारवाया होतात, तेवा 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 ते बहुजन वरगाल आणि भारती यांनना लोक तंतर कशा पद्धतीनी मस्बूत थेवाई चा है, संदर वाद वेडो वेडी अत्यंत देखिल तैनी कंट्यूनियस सहा महिना परंता मारगदर्शन केलेला है आज़ा हाजो विशय आहे देशा मधे क्या भारत के नागरीकों से नागरीक ताके अधिकार छीनने वाले और सब्वेधानिक कानून का विरोध करना देश द्रोह है विशय पुणा एकदाएका क्या भारत के नागरीकों से नागरीक ताके अधिकार छीनने वाले और सब्वेधानिक कानून का विरोध करना क्या देश द्रोह है लोगडाउन नंतर प्रतमा समता से निक दलाचा मात्य मातों एडवोकेट फिर्दोस मिर्जा सर हाँ विशय ग्योन आपला परंत ये तहे कारण भविशय मदे एनारा जो काड आहे जा समस्या है या फाल जटिल असना रहे लोगडाउन घातक असना रहे सब्विधानाला घातक असना रहे और भविशय अत्तनत महत्व पुरुना आहे आपन सर्वाण नी हाँ विशय समझोन घ्योन नंतर चे आपलाला काई स्टेप्स आपला देशाला वाचवना साथी देशाच लोगतंत राणी सब्विधान वाचवना साथी आपलाला समोरी कुथलेया योजना आखाय चाहे हे सरांचा मारगर चाहे तुमारा नकीच ताची उत्तर में तील आणी विचार व्यक्त जहला नंतर तुम्चा मना मदे कही प्रश्ना असतील तर नकीच तुमी लाइव चा माद्यमा तुन सर लाइव असनाराचा हे ते तुम्चा ते विशयाला तर अर्था तस नकीच ने शिवाय तुम्चा प्रश्नाचा देखेल ते निराकरण करती तैरा मी तुम्चा ता अधीक वेल घेना नहीं वडूया विश्या कडे मी फिर्दोस मेजासरन ना विनंती करते की आच्चा या महत्व कुरुणा विश्या संदर्वात तैन्नी आमचा देश बांधवान ना मार आज के इस वेबिनार में आप सभी का स्वागत हैं कि सबसे पहले में शुक्रिया आदा करना चाहूंगा संता सैनिक दल का जिनोंने यह सब्जेक्ट चुन संता सैनिक दल के बारे में 1938 में डॉक्टर भावसाब अमबेट करने बात नहीं तो कि संता सैनिक दल का सिपाही यानि समाज सेवा के लिए हमेशा हतेली पर सर रखकर लड़ने वाला लड़वया है और इसका एक्सपिरियंस इसका अनुभव हमको यह पूरे लॉक्डाउन में आया हमने देखा कि सौ दिन तक लगातार संता सैनिक दल के सिपाही गरीबों तक भूकों तक अना कि अधिकली जुपड़ पट्टियां रास्ते पर जहां जहां थे लोग वहां वहां उनको खाना पहुंचा है कि हेल्थ क्लिनिक चला रहे हैं यह बहुत बड़े काम है उनकी एज जब मैं देखता हूं परेड़ भी करते हैं बहुत दिख भी करते हैं और यह समाज सेवा के भी काम कर दें तो 1938 की डॉक्टर वाव साथ हमेटकर की जो बात है समता सेनिक दलवालों के लिए वह बिल्कुल सच लगती है कि यह वह लड़वाई यह है जो हमेशा अपने हथली पर सर रखके चालते हैं कि आज यह टॉपिक कि क्या CAA के कानून का विरूद करना देज़गरो है यह टॉपिक क्यों लिया यह जब मैं इनसे पूछा कफिल खान इनका जो केस आया है सामने उनकी जमानत हो गई ऐसा चल रहा था एक्टॉरी जमानत नहीं थी वो उनका जो डिटेंशन का ओर्डर है वह हाई कोट ने कौश किया था तो उन पर यह इल्जाम था कि उन्होंने अलाब अलीगर्ड मुस्लिम इनिवर्शिटी में एक भाशन दिया था जिस भाशन में उनके उपर इल्जाम था कि यह देश विरोधी है जिससे देश में अराजपता हो सकती है ऐसा उन पर पर तो क सब्सक्राइब करेंगे देश-द्रों की कानवाई की जा सकती है तो समता साहिनिक दल ने यह टॉपिक लिया जिससे एक आम शहरी में आम नागरिक में जागरुपता निर्माण होगी कि क्या ऐसा है तो चलिए आगे चलके देखते हैं कि हमने जब देखा पूरे मुल्क में या बल्कि पूरी दुनिया में इसका आंदोलन हो रहा था तो आंदोलन करता हूं कि हाथ मैंने तीन हथियार देखें आंदोलन करता हूं कि कि एक सबसे बड़ा हथियार था डॉक्टर बावा साब आमबिटकर का फोटोग्राफ दूसरा हथियार था हमारा तिरंगा देश का जंड़ा और तीसरा सबसे खतरनाक हथियार जो वो लोग हाथ में लेके चल रहे थे हैं वह लेके चल रहे थे भारत का समीधान यह तीन इस आंदोलनों के साथ में अगर आप तीन हथ्यारों के साथ आंदोलन को जोड़े तो किस एंगल से यह आंदोलन देश विरुदी हो सकता है देश याने क्या है चा देश सिर्फ मिट्टी पत्थर नदी नालों से बनता है क्या देश सिर्फ वहां रहने वाले लोगों से बनता है क्या देश सिर्फ कानूनों से बनता है नहीं देज बनता है वहां के रहने वाले लोगों से और उन्होंने अपनाए हुए समीधान से अगर कोई समीधान का विरोध कर रहा है तो वो देजद्रो है वहां के रहने वाले लोगों के समीधानिक अधिकारों का हनन कर रहा है तो वो देजद्रो है लेकिन अगर समीधानिक अधिकारों के रक्षा के लिए जो देश का सबसे पिछड़ा हुआ गरीब पिछड़ा हुआ तपका है सबसे लास्ट परसन है मार्जिनलाइजड है उस तक के समीधान के फाइदे पहुचाने की कोशिश कर रहा है तो वह कभी भी देश द्रूई नहीं हो सकता अब बात समीधान की आई है तो अगर हम समीधान की बात करें तो समीधान अमको अलग-अलग तरह के अधिकार देता है सबसे महत्वा का पार्ट थ्री है वो है हमारे फंडामेंटल राइट्स समीधान कहता है कि अगर इस पार्ट थ्री के किसी भी प्रावधान के खिलाफ अगर आप कोई कानून बनाते हो तो वो कानून गयर कानूनी है गयर स्वमिधान के खिलाप है आप ऐसा कानून नहीं बना सकते हैं अगर आप ऐसा कानून नहीं बना सकते हैं तो वो कौन से प्रावधान है जिनके खिलाप आप नहीं बना सकते हैं तो डॉक्टर वावा साव अम्मेटकर ने जब यह ड्राफ्ट किया तो इसमें आर्टिकल 14 बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल 14 कहता है कि कानून के सामने सब बराबर है कि इक्वेलिटी की इससे बड़ी मिसाल हो नहीं सकती इस देश ने कानून के सामने सब को बराबर रखा है कि उसके बाद आर्टिकल 15 वो कहता है कि आप यह सरकार किनी दो नागरिकों के बीच में फर्क नहीं कर सकती इस बिना पर कि वो कहां पैदा हुए किस धर्म में किस जात में किस घर में पैदा हुए वो किस रेश से आते हैं वो कौन सी भाषा बोलते हैं यह किसी भी बाद पर आपके साथ में फर्क नहीं किया जा सकता आर्टिकल 19 जिसका आज हमारा सबसे जादा सम्मध आज के पूरे लेट्चर का आर्टिकल 19 से हैं जो अभीविक्ति की आजादी देता है आप कि अर्टिकल 21 यह राइट creative डेता है मूठ तो यह जो राइट इनके خिलाफ में अगर इन राइट को कंट्रॉल करने के लिए कर कोई कानून बदा है या आप कोशicação करती यह सरकार तो और वह करने वाली सरकार अभी और समय धानिक काम कर रही है ऐसा काहता है एक युनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ हुमन राइट्स भी है जिसमें भी आर्टीकल नाइंटी नहीं जो अभी विक्ति के स्वतंत्रता यह हर दुनिया में पैदा हुए इंसान का बेसिक राइट बाहता है इंडिया उसका सिग अब आर्टीकल नाइंटी जो अभी विक्ति की हमको आजादी देता है उसका क्या मतलब है कि देखें दुनिया में कही तरह के जानवर इंसान भी उने से ही एक है लेकिन दुसरे जो जानवर है उनसे इनसान को अलग क्या चीज़ करती है वो है हमारा अभी विक्ति करने का इन्सान यह इकलौता जानवर है जो अपने विचार दुसरे अपने जैसे अपने स्पेसी तक के पहुंचा सकता है और वह अपने आपको व्यख्त करके अभी व्यख्त करके यानि पार आफ़ पीज दूसरे किसी के पास नहीं है हम देखते हैं दूसरे जानवर जो टीवी पर हम देखते हैं कि डॉल्फिन बात करी यह वेल्स बात करें नहीं वह कुछ आवाज है निकाल रहे हैं एक दूसरे कुछ इशारा लेकिन पूरी आइडियास ट्रांसफर यह सिर्फ यूमन बिंग कर स सफ्सक्राइब सबना को व्याइक सब्सक्राइब समय हो चाहिसे बोल रहे हो इंटरनेट पर जब पहली बार आया यह तो बहुत सारे इसमें पॉइंट्स थे जिसमें से एक यह भी था कि सब्जेक्ट टू सेडिशन कि राश्र द्रोह के कानून को से इसको कंट्रोल किया जा सकता लेकिन जब फाइनल ड्राफ्ट बना और जो कंस्ट्यूशन हपने आपको हमने दिया और यह वर्ड उन्हें डिलिट किया और इस लौको जो कब इस राइट को कंट्रोल करने के जो है वो सिर्फ यह है कि आप अभी वेक्ति की जो आपकी आजादी है इसको कंट्रोल करने के लिए भारत की प्रभूता और अखंडता याने सोवेर्निटी और इंटिग्रेटी राज्य की सुरक्षा विदी सी राज्योष के साथ महित्रिपूर्ण संबन्त लोक व्यवस्ता शिष्टाचार्या सदाचार के इतों में अथ्वा न्यायले अवमान मान्हानी या अप्राद बंदन जहां तक कोई विद्यमान विदी अधिवरूपित करती है वहां तक उसके प्रवर्दन पर प्रभाव नहीं डालेगी इसका अगर सीदी सीदी आसान हिंदी में मैं बताओं आपको तो जहां देश की एकता अखंडता और देश के जो अधिकार एक देश होने के सोव इस राइट को दुसरा कोई अपंड़ान तो जो हमारा फंडमेंटल राइट है अध्याए इसको हमसे कोई नहीं मैं चिन सकता अचे तो इस अगर इसको हम रोगरा हैं किसी को अपना बॉलने कोशिश कर। इसलिए आर्टिकल नाइंटिन है अगर आप देश में भारत में तो भारत के नागरिक से उसके बोलने का अधिकार कोई नहीं अब बात चली थी एक ज़ने अगर सच देखे तो बोलने क्या बोलने का अधिकार से रोका जा सकता है से लेकिन और इसने स्पेसिफिक टॉपिक द इसलिए हमको फिर से एक बार समझने की जुरत है नागरिक्ता का कानून यह समीधान से आता है समीधान का आर्टिकल 5 जो डॉक्टर वाव साब अमेटकर ने ड्राफ्ट किया था जिसके बारे में कहते थे कि यह एक ऐसा अर्टिकल है जिसको ड्राफ्ट करने मुझे बहुत वक्त भी लगए तो वहां से आता है कि 26 जन्वरी 1950 को यहां पे जितने लोग रहते थे भारत में सब भारती हुए उसके बाद 1955 में लिए सिटिजन्शिप आक्ट बना में सिटिजन्शिप आक्ट ऑप एक्ट के तहर जब उस दिन तक के जितने लोग थे वह सब भारती रहें बाद में उसमेंडमेंट आते गए तुझ उस अमेंडमेंड के तहर एकतिस जून 1987 तक जितने लोग यहां पैदा हुए वो सारे भारती है फिर अगला अमेंडमेंट आया कि एक जुले 1987 से तीन डिसम्मर 2004 के बीच में जिनके माबाप में से कोई एक भारत में पैदा हुआ है या भारती है तो वो बच्चा भारती है हो गया कि उसके बाद अब जो अमेंडमेंट इन्हों ने लाए अब उसके बाद एक अमेंडमेंट आया कि तीन डिसम्मर माबारती है बाब इलिगल माइगरंट है तो नहीं यहां तक भी ठीक था और उसके बाद फिर 2019 जो यह कहता था कि अफगानिस्तान बांगला देश और पाकिस्तान से जो हिंदू बहुद्ध सिख क्रिस्चन पार्सी ज्यू यह भारत में आएंगे याने 31 डिसम्मर 2014 तक के जो आ गए उनको यहां की नागरिकता देती जाएगी जब उपर उपर देखा गया तो लोगों ने सोचा कि इस कानून में भारतिये लोगों के लिए कुछ नहीं है लेकिन जब उसके स्टेडी रुए तो यह पता चला कि यह कानून सरासर हमारे समिधान के खिलाब है देखिये क्या होता है कि जैसे अगर आप नहाने के लिए पानी गरम गरहें गरी कि अग्यक्ता थो जो टेंप्रेचर आपकर चक करते हैं तो टच करके देखते हैं पानी पर अगर आपका अगर joinsा कि चले दाएगव अगर वो ज्यादा गरम है तो फिर आप इंतजार करेंगे उसको डावने का मुझे लगता है कि सरकार ये कानून बनाने से ये चेक कर रही थी सम्मिधान के विरोध को सम्मिधान के उलंगन को कैसा लेती है अब ये सम्मिधान कहता है कि किसी भी धर्म के आधार पर किनी दो लोगों में इस देश में फर्क नहीं होगा सम्मिधान कहता है कि कानून के सामने सब बराबर हो गए और हमने एक कानून बना दिया जो धर्म पे आधारित है सतर साल में इस देश में बना हुआ पहला कानून जो धर्म पे आधारित है अगर हम यह कानून आज मान लेते हैं कि ठीक है यह धर्म पे आधारित कानून है हमको चल जाएगा तो इफेक्ट क्या होगा इफेक्ट यह होगा कि इसके बाद जो भी सरकारे आएंगी इसको एक प्रिसिडन्स करके यूज करेंगी और हमारे जो समयधानिक अधिकार है चाहे वो अंटेचेबिलिटी वाला हो या हमारा वो अधिकार हो जो यह बताता है कि हमको जीने का अधिकार है बिना कानून के प्र दूसरे जो अधिकार है जितने सारे उन अधिकारों का हनंद करके भी कानून बनाये जा सकता है इसलिए यह चिक करने वाला कानून था और पूरे देश ने खड़े होके बताया कि नहीं समयधान के खिलाब बनाया हुआ कानून हम हर्किस कुबूल नहीं करेंगे और वह ते तीन चीज़ होते तो उस कानून में खिलाफ क्या था उस कानून का प्राबले यह था कि सबसे पहले तो आर्टिकल 14 15 की खिलाफ था उसका वायलेशन था उसका इफेक्ट यह हो रहा था कि जिन लोगों के पास में पेपर्स नहीं होंगे भारत में तो आ जाएंगे हम ब देश की सुरक्षा के साथ कॉम्परमाइज कर रहे हैं हमको पता ही नहीं कि हो कौन है क्यों आ रहा है भारत में कहीं वो उन देशों का जासुस तो नहीं है यहां के घड़बडी तो नहीं करने वाला है इतना खतर्वा देश की सुरक्षा से कॉम्परमाईज फिर हम यह जवाब नहीं दे पा रहे हैं कि बाहर से जो लोग आ रहे हैं उनका में इंतिजाम कैसा करें आज हम देख रहे हैं कि हम हमारे लोगों तक रोटी कपड़ा मकान नहीं पहुंचा पा रहे हैं तो आने वालों का क्या उनको हम कहां से पहुंचाएंगे तो यह बहुत यह अजीब बात इसका इफेक्ट यह हो रहा था कि आसाम में जो 19 लाख लोग नर्सी से बाहर हो गये थे उनमें से 14 लाख लोगों को धर्म के आधार पे उनके बच्चों को तो यहां की सिटिजन्शिप मिल जाएगी लेकिन जो पांच लाख लोग बचेते उनको धर्म के आधार पे देश से बाहर किस देश में भीजेंगे वो स्टेटलेस हो जाएगे तो इस तरह के पूरी सीरीज ही एक्सपर्ट से निकाली थी कि इस कानून से इतने लोगों पर नाइन सापी होगे और उसका विरोध हुआ अब उसका विरोध हुआ तो आज का जो हमारा टॉपिक है तो क्या यह विरोध देश का देश द्रू है कि कई लोग यह कहते हैं कि कानून का विरोध यह देश द्रूए मैं आपको बड़ा मज़ेदार किस्सा बता हूं कि जब समीधान आया तो उस वक्त और गनाइजर नाम का एक मैगजीन निकलता है और गनाइजर नहीं छापा था कि यह कैसा समीधान है इसमें तो कोई भारतियता नहीं है बलके हमको तो जो हमारा हजारों साल से समीधान चला आ रहा था मनुस्पूरुति वह समीधान के तौर पर चाहिए था डॉक्टर अंबेटकर ने कैसा बनाया समीधान और इस तरह का समीधान हमको कभी कुबूल नहीं होगा ऐसा नहीं किसमत का फेर देखिए कि उस मैगजी सिंग के खिलाफ डेली अड्मिस्टेशन ने एक और निकाला था कि कि इन्होंने कुछ भी पब्लिश करने से पहले हमको बताना चलिए तो उनको वही समीधान का आर्टिकल 19 की मदद लेके सुप्रेम कोड गए और सुप्रेम कोर्ट में उन्होंने कहा कि समीधान हमको यह प्रोटेक्शन देता है कि अभी व्यक्ति का हमको आजादी है और सुप्रेम कोर्ट ने बात माना कि अभी व्यक्ति की आजादी है और वह कौश किया गया वार्डर और वही ऑर्गनाइजर जो समीधान का विरोध कर रहा था समीधान का सपोर्ट लेके समीधान का प्रोटेक्शन लेके उसने सुप्रेम कोर्ट में अपने आपको भारतिय कहें के भारत के पूरे भारतिय था के पूरे अधिकार ली यह ब्रीज भूशन के नाम से केस रिपोर्ट हुआ है तो समीधान विरोधी हमेशा से रहा है लोग कर डॉक्तर बावासाब अबेट कर कहते हैं कि अगर समीधान हमें अंग्रेजों ने दिया होता तो एक ऐसा गुट होता जो कहता है कि हमको समीधान मनजूर नहीं है और वह हमेशा यह कोशिश करता रहता कि किस तरह समीधान को जो पार्टी या जो गुट समीधान को ठीक सुचारू रूप से अमल में ला रहा है हमेशा उसका विरोध करें यही उसका एक एम हो तो ऑर्गनाइजर चलाने वाले जो गुट है जो कहते हैं कि राश्रिय समय से वक्सं से चुड़ा हुआ गुट है वह हमेशा ही समीधान को 1950 में ने कहा था कि हमें खुबूर नहीं है कई सालों तक के समीधान का विरोध करकर है फिर समझ में आया कि समीधान का विरोध नहीं किया जा सकता बलके समीधान से फाइदे लिए जा सकते जिसका एक नमूना ये जज्जमेंट है लेकिन जो अंदर था कि समीधान को हमको फेल करना है उसकी कोशिश है तो करनी ही है हम देखी आज सारी समीधानिक इंस्टुशन का हमने क्या किया हैं घर वाज हमारा टॉपिक नहीं है लेकिन सी जो लाना है यह समीधान के खिलाफ था खिलाफ है और अगर हम प्लेंली भी पड़े तो खिलाफ है और समीधान के रक्षा करना यह कभी भी देज़द्रो हो नहीं सकता तो एक्जाट्ली रोह को define करता है जो कहता है कि whoever by words either spoken or written or by sign or by visible representation or otherwise brings or attempts to bring into hatred or contempt or excites or attempts to excite disaffection towards the government established by law in India shall be punished with imprisonment for life to which fine may be added or within preservation याने अगर कोई बोलकर या कोई representation से या written form में इस देश में कानून द्वारा चुनी गई government के खिलाफ नफ्रत है लाकर तो देश द्रू है अब सम्भीदानिक अधिकारों को अगर आपको सम्भीदानिक अधिकारों को अपनी रख्षा करने के लिए आप अगर आवाज बुलंद कर रहे हैं तो क्या वो सरकार के खिलाफ नफ्रत खेलाना है ये कानून आईपीसी में आया था अठारा सो सक्तर जास बस बल्के एग्जेक्ट कहूं तो अठारा सो अठानों है वन इट नाइट तब अंग्रेजों की सरकार थे वो चाहते थे कि भारत का कोई भी नागरिक अंग्रेजी सरकार के खिलाफ आवाज न उठा पाए अगर उठाते हैं तो उनको सजा दी जाए इसी कानून के तहत लोकमान ने बाल गंगादर तिलफ को सजा दी दी थी इसी का स्ट्यूशन अपनाया कानून बदल गया आर्टिकल नाइंटीन को यह सेक्षन कंट्रोल नहीं कर सकता ऐसा सुप्रिम कोर्ट है और सुप्रिम कोर्ट ने ये बात बार बार कहिए है आज तक के बोलने की आजादी कभी भी देश दुरू नहीं हो सकती सबसे पहले यह बात 1950 में ही रोमिष ठपर की केस में भूली है फिर ब्रिजभूशन के केस में पूली है सुप्रिम कोर्ट ने बार बार कहा कि यह नहीं हो सकता क्योंकि अब हम डेमोक्रेसी में एक बड़ी अच्छी बात सुप्रिम कोर्ट में एस रंगराजन वर्सिस पी जग जीवन राम की केस में 1989 में वह कहते था कि देमोक्रेसी जगवर्मेंट बाइद पीपल वाया ओपन डिसकेशन कि यह लोगों ने दिया हुआ सरकार है जो चर्चा के बाद आई है खुली चर्चा के बाद देमोक्रेटिक फॉर्म आप गवर्मेंट इट्सल्व कि लोग तंत्र यह अपने सिटीजन से चाहता है कि वह सोच समझ के कम्यूनिटी में डिसकेशन करें एक्टिव रहे पार्टिसिपेट करें गवाब्लिक डिसकेशन विट पीपल्स पार्टिसिपेशन इस बेसिक फीचर एंड रैशनल प्रोसेस आप डेमोक्रेसी पब्लिक का डिसकेशन और लोगों का पार्टिसिपेशन यह बेसिक फीचर है रैशनल प्रोसेस का डेप डेमोक्रेसी के लिए विच डिस्टिंगुईशेस इट फ्रॉम अगर राजिश आई कहीं डिक्टेटर्शिप है उससे यह डेमोक्रेसी को कैसी अलग है बताने का बेसिक है ल नाइदर वर्क नौर प्रॉस्पर अनलेस पीपल गो आउट तो शेर देर व्यूज डेमोक्रेसी कभी अपने आपको बुलंदी पर नहीं ला सकती बड़ा नहीं कर सकती जब तक के उसके पार्टिसिपंट्स याने नागरिक अपने व्यूज एक दूसरे से शेर ना करें सब्सक्राइब करना ही सबसे बड़ा पॉजिटिविटी एडेमोक्रेसी के लिए अब अगर हम यह कहें के कानून हमने बढ़ा है उस कानून का किसी ने विरोत किया तो देश्दरो है वो समीधान का क्या अधिकारों का लगाया है क्या उसके खिलाफ नहीं चाटी है बड़ा देश कैसा चले कौन से कानून हो कानूनों का पाक्राइब है ये लोग ही तो तै करेंगे क्या ये लोगों ने दी भी सरकार है या लोगों के लिए सरकार है जब डॉक्टर वावा साथ अमबेट करने अपना आखरी भाशन दिया था समिधान सभा में उसनों ने इस बात का उलिक किया था मैं उसके प्यारा आपके लिए पढ़ता हूँ कि डॉक्टर वावा साथ आमबेट कर कहते हैं कि कि तीसरी चीज जो हमें करनी आवश्यक है वह यह है कि हमें सिर्फ राजनीतिक लोगतंत्रे से ही संतुष्ठ होकर नहीं रह जाना चाहिए हमें अपने राजनीतिक लोगतंत्र को एक सामाजिक लोगतंत्र भी बनाना चाहिए जब तक राजनीतिक लोगतंत्र की बुनियाद में सामाजिक लोगतंत्र स्थीत नहीं होगा तब तक राजनीतिक लोगतंत्र की इमारत स्थीर और टिकाओ नहीं हो सकती सामाजिक लोगतंत्र का क्या आर्थ है इसका आर्थ है एक ऐसा जीवन जीने का धंग जो जीवन के आधारबुद सिद्धान्तों के रूप में सोतंत्रता समानता और बंदूता को स्विकार करता हूँ स्वतंत्रता, समांता तथा बंदुता के ये तीन सिद्धान्त त्रही में विद्यमान तीन अलग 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 के रूप में तीन प्रुथक प्रुथक तत्व ही नहीं माने जाने चाहिए यह वास्तों में सहिएक प्रूप से मिलकर एक एकी कुरूत रही का निर्मान करते हैं इस अर्थ में कि इन्हें एक को दूसरे से अलग करना लोगतंतर के उद्धेश को भी पराजित करना हो जाता है सोतंतरता को समांता से अलग नहीं किया जा सकता समानता को सोतंतरता से अलग नहीं किया जा सकता न सोतंतरता और समानता को बंदूता से पुरुथक किया जा सकता है समानता के बिना सोतंतरता बहुल जनों पर अलप जनों की प्रभुता से उस्पन न करेगी और स्वतंतरता के बिना समानता वयक्तिक पहल को ही नश्ट कर देगी बंदुता के बिना तो स्वतंतरता तथा समानता एक स्वाभाविक प्रकरिया जन्ने चीज नहीं बन सकती है तब तो स्वतंतरता और समानता को लागू कराने के लिए पुलीस के इस्तमाल का सारा लेना प बंदुता कि जो धर्मों की लिस्ट में नहीं आता वो बंदुता से बाहर हो गया प्र हमने क्या किया के 2014 तक के KAK रोक दिया वहां तब तक के जो लोग आए उनको हम नागिश्टा देंगे यानि हमने समांता क्थम कर दी थीनी देशों का नाम दिया। दूस्रे देशों का लिए हमने समानता खत्म कर दि तो जब हम बंदूतार समानता खत्म करती है ! और पर इसके खिलाफ आवाज उठाने को देश्चण्रों का यानिस सदंत्रता समाप्त कर दी तो जो तो दो तीन बेसिक पिलर से कंस्ट्यूशन के जिनके बारे में डॉक्टर वावा साब अमबेट करने इतने इंपॉर्टन्स दिया कि अपना आखरी बाशन जो था समिधान सभा का उसमें उसका ये इस तरह से उल्ले किया कि तीनों नहीं होंगे तो देश पुलिस स्टेट बन जाएगा हम वही देख है कि सरकार की गलत नीतियों का विरोध करना उसके खिलाब समिधानिक तरीके से आवाज उठाने को अगर हम देश द्रो कहेंगे तो हम ये तीनों समिधानिक जो चीज़े डॉक्टर वाव साब आमिट करने के यह उनका उलंगन कर रहे हैं कि देश्ट रो है कि सुप्रिम को बारबार कहा कि हमारा देश कि यह अ कि सेकुलरिजम पर खड़ा है जो हमारा समिधान है यह से चलेगा सब्सेक्राइब का मतलब यह निया तो आप एक बैंगलोर कि गवर्मेंट में ऑडर की थी है कि प्रश्विन तोगडिया नाम के व्यक्ति के खिलाफे और चीया था उनको बाशन दिने से रोका था आने से रोका तो वो केस सुप्रीम कोट तक दे का सुप्रिम कोट ने का कि हां अलग अलग धर्मों के साथ अल देश विरुदी हो सकता है लेकिन सभी धर्मों को आप एक नजर से देखो सभी धर्म के मानने वालों को आप एक ही कानून से के साथ चलो उनके साथ एक ही तरह का बरताओ करो यह कहना यह देश विरूदी कभी नहीं हो सकता यह तो समीधान को लागू करो ऐसा कहना है और समीधान को लागू करो यह डिमांड करना कभी भी देश के खिलाफ नहीं हो सकती अब अगर हमने इसका विरूद नहीं किया तो क्या होता मैंने कहा कि इससे पहले में बताया कि यह पानी गर्म है या टंडा यह चेक करने की एक कोशिश है तो तब देश का एक तब का ऐसा था एक ऐसा पार्ट था जो इस कानून के साथ चल रहे तो सरकार को और और अड्मिस्टेशन को एसा लगा पानी ठीक नहां सकते हैं तो उसके बाद उन्होंने ने स्टेव उठाया कि कंस्ट्यूशन में जो रिजर्वेशन डिये है उनके बारे में यह बाते करना कि जो पिछडे को रिजर्वेशन दिया वही कंस्टूशन में नहीं है कि पहले चर्चा शुरू करते हैं बाद में अमल करते हैं कि आज अगर हम देखें तो पैंडेमिक सिचुएशन इसमें ने कंस्टूशन को उठाकर रख दिया कोई कंस्टूशन और्गनाजिशन काम नहीं कर रही जो इलेक्टेट लोग है वो गायब हैं हमने सिर्फ आफिसर्स के हाथ में एक्जिक्टू के हाथ में देदिया पूरा सरकार राइट टू फूड कहां गया आज हम ऑनलाइन क्लासेश चलानी की बात करते हों यह भूल जाते हैं कि 40 परसंट बच्चों के पास तो इंटरनेट नहीं है अगर इंटरनेट है तो स्मार्ट फोन नहीं है तो वह बच्चे जो राइट टो एजूकेशन इकवल एजुकेशन कि हम बात करते हैं उसलीए बहुत जूरूरी है कि हर वो कानुन जो तो किसी के भी चाहे आपके हो मेरे हो किसी के भी सम्विधानिक अधिकार का हनन करता है उसका विरोध करना और यह विरोध देजद्रो हो नहीं सकता एक बड़ा अच्छा क्याप्शन डॉक्टर वाव सब आमबेट करका आज के इस वेबिनार के इन्विटेशन के सब में सम्ता सेनिक सल ने दिया कि ऐसा वक्त आ सकता है जब अप अन्याय रोकने में असमर्थ हो मगर ऐसा वक्त कभी नहीं आना चाहिए जब आप विरोध करने में नाकाम हो कि दॉक्टर वाव सब आमबेट कर हम से उम्मीद करते हैं कि ठीक है हम वो रोक पाए नहीं रोक पाए वो सेकंडर ही है लेकिन क्या हमने कोशिश नहीं करनी चाहिए कि हमने कोशिश करनी चाहिए हर असमयदानिक चीज़ का विरोध करनी की इसलिए अपने आखरी भाशन में वो क्या कहते हैं जब वो समप करते हैं भाशन मैं भी वही करके अपने भी बात को खत्म करना चाहूंगा कि अब मैं अपने भाशन को और लंबा खीच कर इस सदल को जादा बोजिल नहीं बनाना चाहता इसमें कोई शक नहीं कि सवतंतरता हमारे लिए एक प्रसंदता का विशह हैं लेकिन हमें नहीं भूलना चाहिए कि सवतंतरता ने हमारे उपर कुछ भारी जिम्मेदारियां भी डाल दिये इस स्वतंत्रता ने आगे चल कर कुछ भी गलत और गड़बड होने पर उसका दोश अंग्रेजों के मत्थे मढ़ने का हमारा पुराना बहाना खत्म कर दिया है इसके बाद आगे चल कर चीज़े अगर गलत दिशा में जाती है और कुछ गड़बड़िया होती है तो उसके लिए हमें अपने अलावा किसी और को दोश देना बेमानी होगा आगे चल कर हर गलती के लिए हम स्वय जिम्मेदार होंगे चीजों के गलत रास्ते पर चले जाने और गड़बड़िया होने का आसन्न कत्रा भी बहुत है समय तेजी से बदल रहा है तमाम लोग जिन में हमारे अपने लोग भी शामिल है नई विचारधाराओं के प्रभा और प्रभा में बहने लगे हैं वे सिर्फ जन्ता द्वारा चुनी बनी सरकार से ठकते जा रहे हैं वे जन्ता के लिए काम करने वाली सरकार पाने के लिए उताव ले और व्यग्र हो रहे हैं और इस बात से उदासिन या लापरवा है कि ऐसी सरकार जनता की और जनता द्वारा सरकार होगी भी या नहीं यदि हम इस समीदान को बरकरार रखना चाहते हैं जिसमें हमने जनता की, जनता द्वारा और जनता के लिए सरकार संबधी सिद्धान को स्थाफित करने का प्रयास किया है तो हमें यह दुरड संकल को लेना होगा कि हम न तो उन बुराईयों को पैचानने और मानने में हिच्किचाएं जो हमारी रहा का रोड़ा बनकर बादा डालती है तथा जिन लोगों को जनता द्वारा सरकार के मुकाबले जनता के लिए सरकार को अधिक तरजी और महत्वत देने के लिए लालायती और प्रयरित करती है और अनहम उन बुराईयों को दूर करने की अपनी पहले में शितलता आने दे देश की सेवा का बस यही एक मातर रास्ता है इस से बहतर कोई रास्ता मुझे दिखाई नहीं देता डॉक्टर बावा सब आम बटकर चाहते हैं कि हम हर हाल में इस constitutional democracy की रक्षा करने के लिए उठकर खड़े हैं और वो करना यही देश सेवा का सबसे अच्छा रास्ता है तो जो देश सेवा का सबसे अच्छा रास्ता है वो देश द्रो कभी नहीं हो सकता इसलिए आज के इस विविनार से मैं अपनी ये राय रखना चाहूंगा कि समिधानिक अधिकारों की रक्षा करने के लिए समिधानिक तरीके से C.A.E. का किया जा रहा विरोद किसी भी अर्थ में देश द्रो नहीं बलके देश भक्ती है और आप सभी से इसी देश भक्ती की उमीद करते वे मैं इजाज़त चाहता हूं सम्ता सैनिक दलका फिर से एक बार बहुत-बहुत धन्यवाद देते वे आपसे इजाज़त चाहता हूं जय भारत जय देशाचा भविश्य हाविश्य घडवना रहे अत्ता सोपय शब्दा मदे तुमी जनते ला हाविश्य पटोन दे लेला है कि डॉक्टर बावाज से वंबेट करानी जी आर्टीकल फिप ताहे मंजे सिटीजन शीप ताहे साथी किती महेनक गितली अंडर आर्टीकल 13 काया है, 14 काया है, राइट टो एक्वालिटी, राइट टो फ्रीडम अफ स्पीच काया है इथे जगनाचा सर्यान अधिकार है, मंजे स्राइट टो लाइफ अशे सगे आर्टीकल्स जी महत्वपूरुना सविधाना मदल आर्टीकल आहे अपले ला बोलनाचा अधिकार आहे अर्था ताच सविधानिक पद्धतिने हक का अधिकार वाचविना साथी आनि देशाचा हीताचा जाजा कही बाबी असे त्या साथी भारता तिल जनते नी बोलाईला अर्था तच तो देश द्रो भूश शकत नहीं आणि ते डेमोक्रेटी ला मजबूत करना साथी देशला वाचवनेचा फर मोठा समाध्यमा है अतिशे तुम्ही थोड़के अपन अभ्यास पूर्ण आणि साध्या सूपय करने के लिए तक आप असमर्थ होंगे तर सांगना से तक पर है चाहे किजिए काहीं सीए एनासी लॉक्ड़ॉन चाहिए संपूर्ण देशा मदे शाहिन बाग कसर लड़ला है संपूर्ण विश्वाला चाहिति है कि आता जान्चा जन्मा या भार्ण भार्ण नारत देशा मदे हो तो कॉंस्टिटूशन मेकर मनता कि तो भारताचा नागरिक आहेच परंतु आपल्यास देशा मदे आपल्याला स्वतहाचा नागरिक कत्व सिध्ध करावो लागते मिंजे हा देश्वासियांचा अपमान आहे तर अशा पद्धती चा सीए एनारसी समो बिदानवाचा विणिसा अपल्याला जेजेस सव्वेधाने करवाई आया तो सिरकार को मांध्य मातों सेए न्रसी fya की शिख्शा निंड्यास घुब-खूप आभार मानों इच्छी ते आनी अर्थात तस आभार मानना प्यक्षामितन चे रुनात रहों इच्छी ते करन सम्ता से लाला नहेमीच भखकम असा आधार माननीय फिर्दोस मिर्जा सरांचा रहे लेला है गेले चार वर्षा पसन समता से लिदल मुख्या दिक्षा भूमीची ते जूर लेला है सोबत जे महत्व पूर्णा काईदेशिर बाबी आहे अमक ते इवियम आंदोलन असो तेला अनुमती देनाचा असो ते काईदेशिर लढ़ा नहेमीच लढ़ता लेला है ते विजय देखिल आमी समता से लिदलाचा माध्य मातो अनी भखकम पने फिर्द दोस मिजबसनां से फार मोठा से योगदान खाई लेला है आनि आज साहम अनाल अंतर पुना सी ए अनाल सी जे जे अन्याय चा विरोधात आवाज उठो तार तैंचा वरती सेडिशन ची गुने दाखल करने ते तार देश द्रोह चे मैंजी किती तरी मोठा ही शड़े अंतर आहे तर ते देश द्रोह नसून हे देशाला वाचवीना साथी ते लोक आंदोलन करता त्या आंदोलन कारी लोकांचा पाठी मागे देखिल आपन सक्षम पड़े उबर आयला हवा जे कही सब्विधानिक आर्टिकल्स आहे ते देखिल आपन समझून ग्यों नहीं मीच अस सरकार कड़ूं हो तसले आपन तेशा विरोधा केलार स्पाहिजेन कारें सरकार आणि जंतेचा हाजो काई सम्मन्द आयतो भारतिया सब्विधाना मुले आणि असर्वे धानिक वारबर कारवाय करता से ते आपन जंतरी देखिल आपन सरकार ला मानूने हेज एक पुनाच सरांचा स्पीट चाहा सारूता पी पुनाएक दा समस्त सहेगांचा बती ने सरांचा खुब-खुब आभारवाणू इची दे थैंक्यू सो में सर जै भारत जै सविधांगी